हाय गाइस अस्सलाम वालेकुम। आप सभी की फरमाइश पे आज मैं लेके आई हूँ बहुत ही इजी और क्विकली बनने वाली fireless cooking की रेसिपी। और ये रेसिपी आप चाहे स्कूल कंपटीशन हो या आपकी सोसाइटी में कुकिंग कंपटीशन हो, आप ये रेसिपी इंट्रोड्यूस करेंगे, मेरा ये वादा है ट्रॉफ़ी तो आपके घर पे ही आने वाली है। तो रेसिपी शुरू करते हैं। यहाँ पे मैंने ली है ब्राउन ब्रेड और पहले उसके ऑल फोर साइज़ साइड्स को पहले ट्रिम कर लेना है और फिर मॉडे की मैंने वाइट कंपाउंड चॉकलेट ली है, उसको थोड़ा सा शेव कर लेना है। तो यहाँ पे मेरे इंस्ट्रक्शन में मेरी ग्रैंड डॉटर ही बना रही है। देखिए यहाँ पे टू पैकेट्स हमने स्मॉल वाले ओरियो के बिस्किट्स लिए हैं और उसको स्मॉल पीसेस में इस तरह से ब्रेक कर लेना है। और ये इसको चॉकलेट इसकी नहीं निकालनी है, चॉकलेट के साथ ही आपको इसको जो है ब्लेंडर जार में डाल के उसको थोड़ा सा दूध डालना है। मीन्स टू टीस्पून मैंने मिल्क डाला है और इसको अच्छे से ब्लेंड कर लेना है जब तक कि स्मूथ क्रीमी टेक्सचर ना आ जाए। फिर यहाँ पे मेरे पास कुछ ट्विक्स की चॉकलेट्स थी और रोल्स थे तो वो मैंने यूज़ किए हैं। देखिए ये सब ऑप्शनल है, जो भी मेरे पास था वो मैंने यूज़ किया है। तो इसमें इट्स नॉट नेसेसरी कि ये ही चाहिए, जो भी है आप यूज़ करिए, नहीं है तो आप स्किप भी कर सकते हैं। बस एक स्लाइस को पहले मैंने प्लेट पे रख दिया जिसमें आपको सर्व करना है। सेंटर में पहले थोड़ी सी क्रीम लगा दी, उसके ऊपर अच्छे से मैंने हर्शल का सिरप डाल दिया है। अगर आप हर्शल का सिरप नहीं डाल रहे हैं, चॉकलेट सिरप ये, तो आप चाशनी बना के, शुगर की चाशनी बना के वो भी आप ब्रेड पे डाल सकते हैं। तो ये क्या मॉइस्ट हो जाती है ब्रेड और अंदर तक स्वीटनेस चली जाती है उसके। तो सिरप से ये है कि सिरप हम जैसे डाल रहे हैं तो सिरप में भी ब्रेड जो है एब्जॉर्ब कर लेगी। तो बस इस तरह से हमने इसको स्प्रेड कर दिया है और ये हो गई ये रेडी। थ्री स्लाइसेस का मैंने बनाया है और टॉप पे भी हमने ये डाल दिया है हर्शल का डार्क चॉकलेट सिरप। तो इसकी जगह आप रिप्लेसमेंट तो बहुत कुछ आप कर सकते हैं, जो चीज़ें आपके पास हैं उससे आप अपनी क्रिएटिविटी दिखा सकते हैं। और यहाँ पे जो मैंने ब्लेंड किया है ओरियो बिस्किट, उसको मैं अब इसके ऊपर लगा रही हूँ। और ट्विक्स के सारे पैकेट्स मैं ओपन करके मेरी ग्रैंड डॉटर रख रही है। और देखिए बस इसको साइड में हम करेंगे। और ये इसकी हाइट थोड़ी ज़्यादा है तो इसको हम टू पीसेस में तोड़ के फिर हम इसको यूज़ करेंगे। तो यहाँ पे देखिए, अब यहाँ पे ये जो ओरियो बिस्किट की हमने क्रीम बनाई है और उसको इस तरह से चारों तरफ से हमें इसको कवर कर देना है और अच्छे से इसको लगाना है। देखिए और जितनी बच गई मैंने ऊपर अच्छे से डाल के इसको स्प्रेड कर दिया है। और बस अब यहाँ पे इसने हार्ट शेप लगाया है, ये तो आप any how you can decorate. और यहाँ पे स्टार लगा के उसने सिल्वर डालना है, पर्ल तो वहाँ पे सिल्वर डाल दिए हैं और एक में गोल्डन डाल दिए स्टार हार्ट वाले में।
और बाकी जो साइड्स बचा है वहाँ पे इसने वाइट चॉकलेट जो वाइट कंपाउंड चॉकलेट के शेप थे वो थोड़े से स्प्रिंकल कर दिए हैं। मीन्स इसको पूरी तरह से कवर किया है। ये सब ऑप्शनल है, आप any how you can decorate. आप ऊपर ओरियो बिस्किट रख के भी सिंपली डेकोरेट कर सकते हैं। तो बस यहाँ पे देखिए, और जितने भी मेरे पास ट्विक्स थे उसको तोड़ तोड़ के टू पार्ट्स में किया और उसके बाद उसको साइड में इस तरह से स्टैंड कर दिया। तो ये मेरे टू साइड्स पे ही कंप्लीट हो पाए हैं, ऑल फोर साइड्स कवर नहीं हुआ। तो यहाँ पे देखिए मेरी रेसिपी होती है कंप्लीट। आप इसकी जगह पे, आप ट्विक्स की जगह पे ओरियो बिस्किट भी साइड में लगा सकते हैं। तो बस आपके पास जो है आप उसी से ही डेकोरेट कीजिए, कुछ एक्स्ट्रा करने की ज़रूरत नहीं है। और ये फाइव मिनट्स में ये केक रेडी हो गया है। अब इसको हम इसको हटा के भी दिखा देते हैं और एक बार आपको कट करके दिखाते हैं कि अंदर से ये कैसा लग रहा है। बिल्कुल आपको ऐसे ही दिखेगा, एक एक लेयर्स जैसे केक की रहती हैं सेम उसी टाइप से इसमें एक एक लेयर बिल्कुल आपको क्लियर दिखेंगी। बहुत ही केयरफुली देखिए उठा लिया है। तो यहाँ पे मेरी ग्रैंड डॉटर ने देखिए ये रेसिपी तैयार की है। तो अगर आपको ये अच्छा लग रहा है, थोड़ी भी रेसिपी अच्छी लग रही है, केक अच्छा लग रहा है, या उस मेरी लिटिल प्रिंसेस की एफर्ट्स अच्छे लगे, तो please do like, share and subscribe my channel. और बस ये देखिए अब कट करके भी दिखा देती है वो कि ये कैसा अंदर से लग रहा है। तो ये देखिए ये कुछ इस तरह से लेयरिंग आई है, है ना, बिल्कुल लग रहा है कोई बोलेगा कि ये ब्रेड से बना है। और बाकी जो थोड़ी सी वाइट चॉकलेट बच गई थी तो उसका भी हमने कहा कि भाई मोल्ड है रेडी, बस उसमें डाल के ये चार पीसेस उसने तैयार कर लिए। तो बस क्या करना है, ऑलरेडी हमने पहले वीडियो में डाला हुआ है, ये जो वाइट चॉकलेट जिसने इस तरह से कट करना है आपको, किसी भी तरह से आप इसको चॉप कर लीजिए। और उसके बाद ये शेप्स को जो है चॉकलेट को मेल्ट करना है। और मेल्ट करने के बाद उसको मोल्ड में डाल के और थोड़ा सा ऊपर से इसने मिल्क मिल्की चोको चिप्स डाल दिए और इसको अच्छे से इवनली प्रेस कर दिया है। और प्रेस करने के बाद इसको टैप करना बहुत इंपॉर्टेंट है, अदरवाइज़ ये एयर बबल अंदर रह जाएंगे। ये देखिए इवनली आपको इसको भी प्रेस करना है कि अच्छे से स्टिक हो जाए और इस तरह से टैपिंग कर देनी है। और इसको हार्डली टेन मिनट्स लगता है और हम इसको फ्रिज में डालेंगे, फ्रीज़र में डाल देंगे टेन मिनट्स के लिए और ये रेडी हो जाएगा। तो वो भी हम निकाल के भी आपको दिखा देंगे। तो देखिए यहाँ पे हम स्पून से ही कर रहे हैं, हमने इसमें पाइपिंग बैग में नहीं डाला है। और जो इसने डार्क चॉकलेट पहले बनाई है उसका भी वीडियो आप देखिएगा, तो उसमें पाइपिंग बैग में डाल दिया था तो बच्चों को बनाने में बहुत ईजी हो जाता है।
हाथ वाथ में लगता नहीं है बिल्कुल भी। और बस यहाँ पे इसने डार्क चॉकलेट स्प्रिंकल इसके ऊपर डाल दिए और इसको भी अच्छे से प्रेस कर देना है। तो you will get two flavour in one mini chocolates. It's so cute. बस इस, ये हमने फ्रिज में रखा है टेन मिनट्स के लिए और उसके बाद देखिए ये हो गई है रेडी लव। सो ये देखिए, अभी कोई ओकेजन के आपको वेट नहीं करना है, कभी भी आपका मन हो आप बना सकते हैं और इन्जॉय कर सकते हैं। ये देखिए इंस्टाग्राम वाले आ गए हैं और यहाँ पे आ गया है मिनी चॉकलेट वाला डिज़ाइन, कितना क्यूट लग रहा है। Both the side you can see is so pretty. You must try this recipe. If you like it, please do like, share and subscribe my channel. Thanks for watching. Take care. Bye bye. See you in my next video. तब तक के लिए अपना बहुत सारा ख्याल रखिए। मिलते हैं फिर कुछ नई रेसिपी के साथ। और रेसिपी अच्छी लगी हो तो please like, share and subscribe my channel. और कमेंट करना तो बिल्कुल मत भूलिएगा। और अगर आपको ट्राई करना है, ट्राई करके फीडबैक देना तो बनता ही है। Please do try this recipe. तो मुझे भी थोड़ा मोटिवेशन मिलता है कि हाँ आप इसको ट्राई कर रहे हैं। तो ये देखिए है ना, बच्ची है, बहुत छोटी है मेरी ग्रैंड डॉटर, और वो इतने एफर्ट्स डालती है, बस जैसे कहते हैं वैसे करती चली जाती है। और फटाफट ये रेसिपी बहुत आसानी से बच्चे बना लेते हैं।